हमारे UP में एक और जिले के नाम बदलने की तैयारी चल रही है और जिले का नाम है बस्ती। इसे वशिष्ठ नगर करने का प्रस्ताव राजस्व परिषद को भेज दिया गया है। इलाहाबाद से प्रयागराज और फैजाबाद से अयोध्या, अभी कुछ सालों के भीतर आपने इन दो बड़े शहरों के नामों को बदलते हुए देखा होगा और अब बस्ती जिले के सभी विभागों की आम सहमति के बाद बस्ती को भी वशिष्ठ नगर किए जाने की चर्चा तेज हो गई है। नमस्कार, अनुराग पांडे नाम है हमारा और आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या है महर्षि वशिष्ठ का बस्ती जिले से नाता, शहर व जिले के नामों में बदलाव की प्रक्रिया क्या होती है और इससे किस तरह के फायदे या नुकसान हो सकते हैं। इन सब की चर्चा हम आपसे अपने इस वीडियो में कर रहे हैं। पर आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। ये पहला मौका नहीं जब बस्ती जिले के नाम को बदलने की बात हो रही है। इससे पहले 2019 में भी शासन को इससे जुड़ा एक प्रस्ताव भेजा गया था, लेकिन उस समय जब राजस्व परिषद ने नाम बदलने को लेकर होने वाले खर्च की सूचना मांगी तो एक करोड़ रुपए के भारी भरकम खर्च को देखते हुए इस प्रस्ताव पर कोई विचार नहीं हो सका। दो साल बाद फिर से इस प्रस्ताव को तब और बल मिला है जब इलाहाबाद और फैजाबाद का नाम बदला जा चुका है और बस्ती जिले के ही मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर महर्षि वशिष्ठ कर दिया गया है। अभी के प्रस्ताव में बस्ती जिले के जिलाधिकारी सौम्या अग्रवाल ने बताया है कि इसके लिए जो भी खर्च आएगा उसका वहन सभी विभागों द्वारा किया जाएगा और इसके लिए कोई भी अतिरिक्त सरकारी खर्च नहीं होगा। यहाँ पर आपको बस्ती जिले के इतिहास और महर्षि वशिष्ठ से इसके नाते के बारे में बताएं तो हिंदू धर्म के ग्रंथों के अनुसार ये एरिया जंगलों से घिरा हुआ था। महर्षि वशिष्ठ जो भगवान श्री राम के कुलगुरु थे, उनका आश्रम यहीं पर मौजूद था। बस्ती जिले में ही मौजूद मखौड़ा धाम के पास राजा दशरथ ने महर्षि वशिष्ठ के सुझाव पर पुत्रेष्ट यज्ञ करवाया था, जिसके बाद उन्हें राम, भरत, लक्ष्मण और शत्रुघ्न के रूप में चार पुत्रों की प्राप्ति हुई थी। महाजनपद काल के दौरान ये एरिया मल्ल राज्य के अधीन हो गया, जिसमें आज का देवरिया, बस्ती, गोरखपुर और सिद्धार्थनगर जैसे जिले शामिल हैं। अठारह सौ पैंसठ से पहले बस्ती गोरखपुर जिले का ही हिस्सा था, लेकिन अठारह सौ पैंसठ में इसे एक अलग जिला बनाया गया और उन्नीस सौ सत्तानवे में इसको एक मंडल बना दिया गया। अब शहर व जिले के नाम बदलने की प्रक्रिया को समझे तो ये काम पूरी तरह से राज्य सरकार के अंतर्गत आता है। सरकार चाहे तो राज्य विधानसभा में प्रस्ताव लाकर नाम परिवर्तन कर सकती है या फिर गजट में एक सूचना प्रकाशित करके भी नाम में परिवर्तन किया जा सकता है। हालांकि गजट में प्रकाशित करने की प्रक्रिया थोड़ी आसान होती है, जिसके कारण सरकार यही रास्ता अपनाती है। इसके बाद ये प्रस्ताव केंद्रीय गृह मंत्रालय को भेजा जाता है। गृह मंत्रालय इस प्रस्ताव को अन्य संबंधित मंत्रालय के पास भेजता है। जब वहां से भी इसकी मंजूरी मिल जाती है तो उसके बाद जिले व शहर के नाम में परिवर्तन हो जाता है। चलते चलते आपको इसके फायदे और नुकसान के बारे में बताएं तो किसी भी जिले या शहर के नाम के परिवर्तन से होने वाले फायदों में सबसे पहला फायदा ये होता है कि इससे वहाँ के लोगों की मांगों को बल मिलता है, उनको इससे नज़दीकी का जुड़ाव महसूस होता है और इससे वहाँ की ऐतिहासिकता और पौराणिक मान्यताओं को अच्छे से जानने और समझने में भी आसानी होती है। पर जहां तक बात नुकसान की है तो जाहिर है कि इससे सरकारी खजाने पर खर्च बढ़ जाता है। जैसे नाम बदलने से ज़िले में मौजूद bank, website, school, college, police station, railway station, bus अड्डे और अन्य सरकारी विभागों में नाम को बदलने की ज़रूरत होती है। इससे मोहर और स्टाम्प भी बदला जाता है, जिसके लिए टेंडर जारी होता है और उसमें भ्रष्टाचार की काफ़ी अधिक संभावना रहती है। इन सब के अलावा ऐसे शहर या ज़िले जो बहुत पॉपुलर होते हैं और वहाँ पर पर्यटक भी आते हैं, उन्हें समझने और समझाने में काफ़ी कठिनाई होती है। और इसको लेकर एक नुकसान जो जनता को सहना होता है वो ये है कि इससे राजनीतिक लाभ को साधने की कोशिश की जाती है। तो बारी आज के सवाल की। सत्ता परिवर्तन के साथ इस तरह शहर और ज़िलों के नाम बदलने की बात कोई नई नहीं है। किसी स्थान विशेष को उसकी वास्तविक पहचान से जोड़ना ये भी गलत नहीं है, पर किसी समाज में या ज़िले में या फिर किसी राज्य में शांति और भाईचारा बना रहे, इसके लिए सरकारों को किस तरह से बैलेंस तरीके से कदम उठाने चाहिए, सरकारों की प्राथमिकता क्या होनी चाहिए, इसके बारे में अपनी राय हमें इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। UP से जुड़ी और तमाम लेटेस्ट खबरों की अपडेट के लिए देखते रहिए हमारे चैनल Baten UP Ki.